दोस्तों, दुनिया के सबसे बड़े मिलिट्री पावर है अमेरिका, और अमेरिका के बाद दूसरे सबसे बड़े मिलिट्री पावर के रूप में रशिया को देखा जाता है। पर वहीं पे दोस्तों, अगर दोनों देशों के एयरक्राफ्ट कैरियर के फ्लीट को कंपेयर किया जाए तो जहां पे अमेरिका के पास 11 न्यूक्लियर पावर एयरक्राफ्ट कैरियर है तो वहीं पे रशिया के बेड़े में केवल मात्र एक ही एयरक्राफ्ट कैरियर है और वो भी कन्वेंशनल। हालांकि दोस्तों, अगर रशिया के इस एयरक्राफ्ट कैरियर को देखा जाए तो बीते पांच साल से ये एयरक्राफ्ट कैरियर पानी में नहीं उतरा। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को रशिया के सोल एयरक्राफ्ट कैरियर के ऐसे छह फैक्ट के बारे में बताऊंगा जिसके बारे में शायद आप लोग पहले सुने नहीं होंगे। तो रशिया के एयरक्राफ्ट कैरियर के बारे में और डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, रशिया के एडमिरल कुजनेत्सोव जो है ये रशिया के सोल एयरक्राफ्ट कैरियर है, मतलब यही एकमात्र एयरक्राफ्ट कैरियर है। हालांकि अगर देखा जाए तो बीते पांच साल से ये एयरक्राफ्ट कैरियर ऑपरेशनल नहीं है। रिपोर्ट के मुताबिक ये जो एयरक्राफ्ट कैरियर है ये पांच साल से रिफिट के काम से गुजर रहा है और शायद ही ये साल 2024 से पहले रशिया के बेड़े में जुड़ सके। कुजनेत्सोव एयरक्राफ्ट कैरियर एक कन्वेंशनल एयरक्राफ्ट कैरियर है जिसमें कि स्की जंप का इस्तेमाल किया गया है और दोस्तों इस एयरक्राफ्ट कैरियर को रशियन नेवी में 1995 में शामिल किया गया था और फुल कॉम्बैट लोड के साथ ये जो जहाज है इसका वजन करीबन 58,600 टन के आसपास है। दोस्तों, रशिया के जो एयरक्राफ्ट कैरियर है ये करीबन 24 एयरक्राफ्ट और कुछ हेलीकॉप्टरों को कैरी करने का क्षमता भी रखता है। दोस्तों, इस एयरक्राफ्ट कैरियर के अगर कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट को देखा जाए तो सबसे पहला फैक्ट है कि सोवियत यूनियन असल में ऐसा दो एयरक्राफ्ट कैरियर बना रहा था, पर इनमें से केवल एक एयरक्राफ्ट कैरियर को ही कमीशन करना संभव हो पाया है जिसे एडमिरल कुजनेत्सोव कहा जाता है। हालांकि दोस्तों, अगर देखा जाए तो अब दूसरा एयरक्राफ्ट कैरियर भी कमीशन है और समुद्र में तैर भी रहा है। बेसिकली दोस्तों, जो दूसरा एयरक्राफ्ट कैरियर था उसे वेराक के नाम से सोवियत यूनियन के द्वारा बनाया जा रहा था, लेकिन 1998 में इस जहाज के निर्माण के काम को रोक दिया गया। तब तक जहाज के हल का कंस्ट्रक्शन लगभग संपूर्ण हो गया था, लेकिन जहाज का ऊपरी हिस्से का कंस्ट्रक्शन का काम शुरू नहीं हुआ था। और दोस्तों, उस दरमियान जब सोवियत यूनियन टूट गया तो ये जो जहाज है ये यूक्रेन को मिला। यूक्रेन से चाइना के एक कंपनी ने जहाज को खरीद लिया और उसके बाद चाइना की तरफ से इस जहाज को मॉडिफाई करके एक फुल फ्लेज एयरक्राफ्ट कैरियर के रूप में निर्माण किया गया और अब ये चाइनीज नेवी में सर्विस में है। बेसिकली वेराग ही चाइनीज नेवी का पहला एयरक्राफ्ट कैरियर है जिसे अब लियोनिंग के नाम से पहचाना जाता है। दोस्तों, दूसरा इंटरेस्टिंग फैक्ट को अगर जानेंगे तो आपको और हैरानी होगा, क्योंकि दोस्तों ये जो एडमिरल कुजनेत्सोव है ये फिलहाल जनरल एयरक्राफ्ट कैरियर के रूप में पहचाना तो जाता है, लेकिन इसे जब बनाया गया था तब इसे एयरक्राफ्ट कैरियर के नाम से नहीं बनाया गया था, बल्कि इसे heavy missile carrying guided missile cruiser के क्लासिफिकेशन के साथ बनाया गया था। बेसिकली दोस्तों, इस तरीके के नामकरण रशिया की तरफ से या फिर कहे तो सोवियत यूनियन की तरफ से इसलिए किया गया था ताकि इसे ऑफेंसिव वेपन के साथ डिप्लॉय किया जा सके। रिपोर्ट के मुताबिक सोवियत यूनियन की तरफ से इस जहाज को P seven hundred long range naval antiship land attack cruise मिसाइलों से लैस करके ही बनाया गया है। और दोस्तों, ये जो जहाज है ये करीबन 12 ऐसे पी सेवन हंड्रेड मिसाइलों को कैरी कर सकता है।
जहाज़ में ये मिसाइल असल में फ्रंट फ़्लाइट डेक के नीचे वाले हिस्से में रहता है, जहाँ से ये मिसाइलों को फायर किया जा सकता है। मतलब दोस्तों, ये जो जहाज़ है, ये एयरक्राफ्ट कैरियर नहीं, बल्कि heavy missile carrying guided missile cruiser है। दोस्तों, इस एयरक्राफ्ट कैरियर के जो तीसरा फैक्ट है, वो है कि ये दुनिया का एकमात्र और यूनिक एयरक्राफ्ट कैरियर है, जो कि अपने प्राइमरी कैपेसिटी के अलावा हैवी स्ट्राइक कैपेबिलिटी भी रखता है। एयरक्राफ्ट कैरियर में प्राइमरी हथियार के रूप में एयरक्राफ्टों के डिप्लॉयमेंट के अलावा बड़े मात्रा में अन्य ऑफेंसिव हथियार जैसे कि P seven hundred long range anti ship मिसाइलों का भी डिप्लॉयमेंट किया गया है। और दोस्तों, ये जो मिसाइल है, ये काफ़ी भयंकर ताकत वाला मिसाइल है। और रिपोर्ट के मुताबिक ऐसे हर एक पी सेवन हंड्रेड मिसाइल का वज़न जहाँ पे सात हज़ार किलोग्राम है तो वहीं पे ये 625 किलोमीटर के रेंज तक काम कर सकता है और ध्वनि के रफ्तार से भी अधिक रफ्तार में ट्रैवल कर सकता है। दोस्तों, ये जो मिसाइल है, इसके पास ताकत इतना अधिक है कि ये अगर सेल्वो में फायर होता है तो एक बड़े आकार के एयरक्राफ्ट कैरियर को भी मिनटों में तबाह कर सकता है। और मिसाइल के ताकत को और मैक्सिमाइज करने के लिए रशिया की तरफ़ से इस मिसाइल को सेल्वो में यूज़ किया जाता है और जब फायर किया जाता है तो आइदर चार, छह या आठ डिफरेंट मिसाइलों को डिफरेंट डायरेक्शन और डिफरेंट ऑल्टीट्यूड के तहत फायर किया जाता है ताकि ये एक टैक्टिकल तरीके से काम कर सके और दुश्मन को ये समझने में मुश्किल हो कि मिसाइल किस दिशा से आ रहा है और किस तरीके से मिसाइल को काउंटर किया जाए। दोस्तों, चौथा जो फैक्ट है वो भी इस एयरक्राफ्ट कैरियर के मिसाइल को लेके ही है और दोस्तों, ये जो एयरक्राफ्ट कैरियर है, ये दुनिया का एकमात्र ऐसा एयरक्राफ्ट कैरियर है जो अपने आप में एंटीशिप मिसाइलों को लेके कॉम्बैट डिप्लॉयड होता है। रशिया की तरफ़ से इन एयरक्राफ्ट कैरियरों को एंटीशिप मिसाइलों के साथ ही हमेशा डिप्लॉय किया जाता है और दुनिया में दोस्तों ऐसा कोई भी एयरक्राफ्ट कैरियर नहीं जो एंटीशिप मिसाइलों को कैरी करता है। फ़िलहाल अगर देखा जाए तो अमेरिका के बेड़े में ग्यारह एयरक्राफ्ट कैरियर है, ब्रिटेन के पास दो, फ्रांस के पास एक न्यूक्लियर एयरक्राफ्ट कैरियर है, लेकिन किसी भी एयरक्राफ्ट कैरियर के पास एंटीशिप मिसाइलों को फायर करने का कैपेबिलिटी नहीं है। वहीं पे दोस्तों इन्हीं एयरक्राफ्ट कैरियरों के बेस पे जहाँ पे चाइना की तरफ़ से लियोनिंग और शांगडोंग को निर्माण किया गया है तो वहीं पे चाइना के एयरक्राफ्ट कैरियरों में भी एंटीशिप मिसाइल की क्षमता नहीं है। भारत के आईएनएस विक्रमादित्य एयरक्राफ्ट कैरियर जो कि रशिया के कीव क्लास के एयरक्राफ्ट कैरियर के बेस पे बनाया हुआ एयरक्राफ्ट कैरियर है, उसमें भी सरफेस टू एयर मिसाइल के रूप में बराक वन और बराक एट मिसाइल तो है, लेकिन एंटीशिप कैपेबिलिटी नहीं है। और ना ही भारत के पहले इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर विक्रांत के पास ऐसा कोई कैपेबिलिटी है। दोस्तों, दुनिया के अन्य एयरक्राफ्ट कैरियरों में डिप्लॉय होने वाले हथियारों को अगर देखा जाए तो ज़्यादातर इसमें डिफेंसिव हथियार होता है, जैसे कि टॉर्पेडो और anti ship missile decoy, anti aircraft missile close in weapon system, even कुछ एयरक्राफ्ट कैरियरों में तो नेवल गन भी होता है, लेकिन किसी भी एयरक्राफ्ट कैरियर के पास इस तरीके के ऑफेंसिव पावर नहीं है। और इसी कारण से अमेरिका के एयरक्राफ्ट कैरियर आकार में बड़े और टेक्नोलॉजिकली एडवांस तो हो सकता है, लेकिन फायर पावर में रशिया के ये पुराने एयरक्राफ्ट कैरियर के सामने कमज़ोर है। हालाँकि दोस्तों, एयरक्राफ्ट कैरियरों के पास इस तरीके का क्षमता ना होने के कारण एयरक्राफ्ट कैरियर कभी भी अकेला डिप्लॉय नहीं होता है और संपूर्ण कैरियर स्ट्राइक ग्रुप के साथ डिप्लॉय होता है। तो वहीं पे दोस्तों, आप लोगों को यह भी ध्यान रखना चाहिए कि कैरियर स्ट्राइक ग्रुप में जो जहाज़ होता है, उन जहाजों के पास ही एयरक्राफ्ट कैरियर के प्रोटेक्शन से शुरू करके एयरक्राफ्ट कैरियर के ऑफेंसिव ज़िम्मेदारी भी होता है और इन जहाजों में ही लॉन्ग रेंज के एंटीशिप मिसाइलों का तैनाती होता है। जबकि रशिया के पास जो एयरक्राफ्ट कैरियर है, इसमें एयर डिफेंस सिस्टम से शुरू करके लॉन्ग रेंज के एंटीशिप मिसाइल भी है, जिस कारण अगर ये एयरक्राफ्ट कैरियर समुद्र के अंदर डिप्लॉय होता है और किसी लिमिटेड मिशन को अंजाम देना होता है, तब भी ये बिना एयरक्राफ्ट कैरियर स्ट्राइक ग्रुप के ऑपरेट कर सकेगा। दोस्तों एयरक्राफ्ट कैरियर के अगर पांचवा इंटरेस्टिंग फैक्ट को देखें तो ये है एयरक्राफ्ट कैरियर के डिफेंसिव कैपेबिलिटी। एयरक्राफ्ट कैरियर केवल मात्र ऑफेंसिव हथियारों से ही तैनात नहीं है, मतलब लॉन्ग रेंज के anti ship land attack cruise missile से ही तैनात नहीं है, बल्कि एयरक्राफ्ट कैरियर के पास अपनी सुरक्षा के लिए भी भारी भरकम हथियार है। कुजनेत्सोव एयरक्राफ्ट कैरियर में छह ए के सिक्स थर्टी तीस मिलीमीटर के एंटी एयरक्राफ्ट गन, जिसे कि क्लोज इन वेपन सिस्टम भी कहा जाता है, उसका भी डिप्लॉयमेंट हुआ है। और दोस्तों ये जो क्लोज इन वेपन सिस्टम है ये अपने आप में पांच हजार से दस हजार राउंड एमुनेशन को एक मिनट में फायर कर सकता है। और दोस्तों ये क्लोज इन वेपन सिस्टम को आप अमेरिका के फैलेंक्स क्लोज इन वेपन सिस्टम के साथ भी कंपेयर कर सकते हैं। जबकि दूसरी तरफ इस जहाज में आठ C A D S N one air defence gun missile system भी तैनात है। और इस तरीके के सिस्टम में दो तीस मिलीमीटर के गन के साथ साथ बत्तीस three K eighty seven Kortik surface to air missile होता है। इसके अलावा दोस्तों इस जहाज में चौबीस आठ सेल वाले three K ninety five Kinzhal surface to air missile भी तैनात है। मतलब टोटल 192 ऐसे मिसाइल है जो हर तीन सेकंड में हवाई खतरे के खिलाफ लॉन्च हो सकता है। और ये मिसाइल 12 किलोमीटर के रेंज तक जहां पे काम कर सकता है, तो वहीं पे 6 किलोमीटर की ऊंचाई में उड़ने वाले ऑब्जेक्टों को भी मार गिराने में सक्षम है। हालांकि दोस्तों इसके अलावा इस जहाज में और भी कई सारे हथियारों का तैनाती किया गया है, जिनमें R V U twelve thousand U D A V one S W rocket launcher शामिल है। इस तरीके के सिस्टम को एंटी सबमरीन वॉरफेयर हथियार कहा जाता है, जो कि अलग अलग टाइप के रॉकेटों को दाग सकता है और इस तरीके के रॉकेट सबमरीन के खिलाफ जहां पे काम करता है तो वहीं पे टॉर्पेडो को भी तबाह कर सकता है। हालांकि इस तरीके के रॉकेटों को एंटी सबमरीन हथियार के अलावा जमीन के ऊपर भी बॉम्बिंग के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों एयरक्राफ्ट कैरियर के अगर छठे फैक्ट को देखें तो वो है इस एयरक्राफ्ट कैरियर के प्राइमरी हथियार, मतलब एयरक्राफ्ट के फ्लीट। हालांकि दोस्तों अगर इसे अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर के साथ कंपेयर किया जाए तो अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियरों के मुकाबले में ये जो एयरक्राफ्ट कैरियर है ये काफी कम नंबर के एयरक्राफ्टों को होल्ड करता है। पर दोस्तों कम नंबर के होने के बावजूद इन एयरक्राफ्टों के पास ताकतवर हमला करने का क्षमता है। इस एयरक्राफ्ट कैरियर के पास करीबन अठारह Sukhoi S U thirty three Sea Flanker और छह मिकोयान मिग ट्वेंटी नाइन एयरक्राफ्टों को कैरी करने का क्षमता है। और दोस्तों दोनों ही एयरक्राफ्ट को एक बेहतरीन कैरियर बेस एयरक्राफ्ट के रूप में देखा जाता है। हालांकि अगर मिग ट्वेंटी नाइन और सुखोई थर्टी थ्री को कंपेयर किया जाए तो सुखोई थर्टी थ्री मिग ट्वेंटी नाइन के मुकाबले में अधिक ताकतवर और बड़े आकार के एयरक्राफ्ट होने के साथ साथ इन एयरक्राफ्टों के पास एयर डोमिनेंस की कैपेबिलिटी भी अधिक है और ये हाईली मैन्यूवरेबल एयरक्राफ्ट है और डॉग फाइट के दरमियान इन एयरक्राफ्टों को एक ताकतवर तरीन एयरक्राफ्ट के रूप में देखा जाता है। सुखोई थर्टी थ्री एयरक्राफ्ट को सुखोई थर्टी एयरक्राफ्ट के नेवल वेरिएंट के रूप में देखा जाता है, तो वहीं पे इन एयरक्राफ्टों के बेस है सुखोई ट्वेंटी सेवन। हालांकि दोस्तों अगर इन एयरक्राफ्टों को अमेरिकी बेड़े के एयरक्राफ्टों के साथ कंपेयर किया जाए तो ये एफ फिफ्टीन एयरक्राफ्टों के काउंटर पार्ट है, जबकि अमेरिकी नेवी में इस्तेमाल होने वाले एफ ए एटीन सुपर हॉर्नेट एयरक्राफ्टों के साथ इसका कंपेरिजन नहीं बैठता है, क्योंकि एफ ए एटीन सुपर हॉर्नेट के मुकाबले में सुखोई 33 अधिक मज़बूत और अधिक बड़े आकार के और ताकतवर एयरक्राफ्ट है। दोस्तों, अगर सुखोई 33 एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो ये सुखोई 30 के जैसे ही हैवी वेट के एयर सुपीरियरिटी फाइटर एयरक्राफ्ट है और इसके रफ्तार भी अधिक है और इसके पास सर्विस सीलिंग और रेट ऑफ़ क्लाइंब भी अधिक है। सुखोई 33 एयरक्राफ्ट में दो A L thirty one F three after burning turbofan engine का इस्तेमाल किया गया है, जिसका ड्राई थ्रस्ट 74.5 किलोन्यूटन है, जबकि मैक्सिमम आफ्टर बर्निंग थ्रस्ट करीबन 125.5 किलोन्यूटन है। ये एयरक्राफ्ट 2300 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार में जहां पे उड़ान भर सकता है तो यहीं पे इसके ऑल्टीट्यूड में जाने का क्षमता करीबन 10 किलोमीटर तक है। हालाँकि दोस्तों, आप लोगों को यह भी ध्यान रखना चाहिए कि एफ़ एटीन सुपर हॉर्नेट एक मल्टी रोल एयरक्राफ्ट है, जबकि सुखोई 33 एक एयर सुपीरियरिटी एयरक्राफ्ट है, जबकि मल्टी रोल कैपेबिलिटी के लिए रशिया के द्वारा अपने एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर मिग 29 के और के सीरीज़ के एयरक्राफ्टों को डिप्लॉय किया गया है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।